Hello guys welcome to our channel maths concept academy मेरा नाम रवि, मैं आपके लिए मैथमेटिकल कंटेंट और साथ साथ के की अपडेट लेके आता हूँ। तो मैंने एक लाइन पढ़ी थी कि जो सक्सेस होती है वो सार्वजनिक उत्साह होती है और जो फेलियर होता है वो व्यक्तिगत शोक होता है। तो जिनका चयन हुआ उन्हें बहुत बहुत बधाई, उन्होंने बहुत मेहनत की, उन्हें चयन मिला, बहुत अच्छी बात है। लेकिन बहुत सारे ऐसे एस्पायरेंट हैं जिनका चयन नहीं हो पाया के वी एस पी आर टी में टी जी टी में, जिसमें भी कहो। के वी एस पी आर टी में जिन लोगों का सिलेक्शन नहीं हुआ वो पूरी तरीके से टूट चुके हैं और इस बात को हम समझ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि जो भी सेलेक्ट हो रखा है वो डायरेक्ट सेलेक्ट हुआ है, उसने फेलियर देखा है, उसके बाद वो सिलेक्शन तक पहुँचा है। तो मैं आप लोगों को कुछ बातें बताना चाह रहा हूँ जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ उनके लिए, जिनका हो गया वो तो बहुत अच्छी बात है। तो जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ वो बिल्कुल भी हताश ना हो, अभी फ़िलहाल रुके। अभी आपके जो रिटर्न मार्क्स और इंटरव्यू मार्क्स का लिस्ट आएगा वो आएगा सभी कैंडिडेट का, और उससे आप देख लेना कि आपका जो कितने का मतलब इंटरव्यू में कितने मार्क्स मिले, प्लस आप कितने मार्जिन से रुके हैं, रहे हैं। और के वी एस पी आर टी की बात करी जाएगी क्योंकि पी आर टी में नंबर ऑफ एस्पायरेंट ज़्यादा होते हैं, सिलेक्शन वाले भी, पोस्ट भी ज़्यादा होती है, तो उसमें WAITING LIST आती है और WAITING LIST कभी-कभी छः-छः महीने बाद और एक-एक साल बाद तक आती है। तो जैसे आज छब्बीस नवंबर, अट्ठाईस नवंबर, अट्ठाईस नवंबर 2023 को के वी एस पी आर टी का रिजल्ट आया है। इसमें कोई दो राय नहीं है, हो सकता है 28 नवंबर 2024 को के वी एस पी आर टी का WAITING LIST आ जाए, हो सकता है जुलाई 2024 में के वी एस पी आर टी की WAITING LIST आ जाए, क्योंकि होता क्या है, सब ज्वाइन नहीं करते और अगर करते भी हैं तो उनका स्टेट गवर्नमेंट में हो जाता है, तो कई लोग उसे छोड़ देते हैं। किसी भी कारणवश अगर वो सीट वैकेंट रह जाती है तो WAITING LIST में चली जाती है। हमारे बहुत सारे साथी WAITING LIST में हैं, लेकिन WAITING LIST में उम्मीद उसे रखनी चाहिए जिसका बहुत कम मार्जिन से रहा हो। तो अभी थोड़ा सा वेट करें, बहुत जल्दी हो जाएगा निराश होना। अभी आप लिस्ट आने दें मार्क्स वाली, अपना मार्क्स चेक करें, कट ऑफ से, कट ऑफ से तो डेफिनेटली ऊपर होगा, ठीक है ना। तो अब आपके पास ये देखना है कि मार्जिन कितना है, ठीक है ना। तो जिसका थोड़ा ही मार्जिन होगा उन्हें पूरा मौका है कि वो WAITING LIST में उनका मौका आ जाए। अगर आप 100 लोग ये वीडियो देख रहे हैं जिनका नहीं हुआ और उन 100 के 100 का जो मार्जिन है पॉइंट वन है, पॉइंट फाइव है, पॉइंट सिक्स है, या एक मार्क्स का भी मार्जिन है, 1 मार्क्स का, तो उन 100 में से 10 बच्चे ऐसे हो सकते हैं, 5 बच्चे ऐसे हो सकते हैं जिनका डेफिनेटली WAITING LIST में नाम आ जाएगा। तो निराश मत हो। और अगर WAITING LIST में नहीं भी आता तो मैंने दोबारा कहा कि अच्छा, WAITING LIST में कितनी वैकेंसी होगी इसका तो फिलहाल कोई नहीं बताया जा सकता, क्योंकि वो डिपेंड करेगा कि कितना, कितनी पोस्ट खाली रह जाती है। खाली रह जाती है, चाहे वो ज्वाइनिंग के बाद छोड़े जॉब, रिजाइन करे या फिर वो ज्वाइन ना करे, वो उस कैलकुलेशन पे होगा। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि अगर नहीं हुआ तो निराश बिल्कुल ना हो, डी ट्रिपल एस बी की तैयारी करे, स्टेट गवर्नमेंट की तैयारी करे, क्योंकि निराशा होने से कुछ हो नहीं सकता। होता तो बहुत आसान हो जाता ना सबके लिए। तो उम्मीद नहीं हारनी बी अ वॉरियर और जीत के दिखाना है। धन्यवाद।